नमस्कार, आप देख रहे हैं deswanews और मैं हूं आपके साथ हर्षिता प्रताप सिंह। शिक्षा विभाग की कमान जब से KK pathak ने संभाली है तब से स्टूडेंट से ज्यादा शिक्षकों की ही क्लास लगती रहती है। जी हाँ, कभी KK pathak क्लासरूम से कुर्सियां निकलवा देते हैं तो कभी वो शिक्षकों का क्लासरूम में स्मार्टफोन ले जाना बैन करा देते हैं, ताकि जो शिक्षक है वो क्लासरूम में बच्चों को पढ़ा सके, ना कि कुर्सियों में बैठकर आराम फरमा सके और फोन चला सके। और अब एक बार फिर से KK pathak ने नया कारनामा कर डाला है। वैसे तो KK pathak आए दिन नए-नए निर्देश देते ही रहते हैं ताकि वे शिक्षा विभाग की दशा और दिशा बदल सके। जब से KK pathak ने शिक्षा विभाग की कमान संभाली है तब से शिक्षकों को टाइम पास करने से डर लगने लगा है, क्योंकि वो जानते हैं कि अगर वो टाइम पास करेंगे और अगर अचानक से KK pathak निरीक्षण करने के लिए आ गए तो KK pathak का डंडा उन पर भी चलेगा। इसके बाद से शिक्षकों ने अपने काम को पहले से थोड़ा गंभीरता से लेना शुरू कर दिया है, लेकिन अब भी जो भी शिक्षक अपना काम ठीक से करते हुए नहीं पाया जाता है उस पर KK pathak का डंडा चल जाता है। और एक बार फिर से ऐसा ही हुआ है। KK pathak ने लगभग 6000 शिक्षकों का वेतन रोक लिया है। जी हाँ, जो भी शिक्षक अपना काम ठीक से करते हुए नहीं पाए जा रहे थे उनका वेतन KK pathak ने रोक लिया है। बिहार के शिक्षा विभाग को दुरुस्त करने में लगे KK pathak लगातार सख्त फैसले ले रहे हैं। स्कूलों में शिक्षक नियमित आएं, इसके लिए उन्होंने सख्त आदेश दिए हैं कि स्कूल से पूर्व अनुमति के बगैर गायब रहने वाले शिक्षकों और कर्मचारियों को लेकर शिक्षा विभाग सख्त है और कार्रवाई की जाएगी। विभाग में भी यह नजर आने ही लगा है। शिक्षा विभाग ने पिछले दो महीने में लगभग 6000 से भी अधिक शिक्षकों का वेतन काटा है। वहीं 55 शिक्षकों को गैर हाजिर रहने समेत विभिन्न मामलों में निलंबित किया गया है। जिले में प्राप्त रिपोर्ट बताती है कि राज्य के चार जिले पूर्वी चंपारण, जमुई, शिवहर और सारण जिले में एक जमुई से लेकर अभी तक एक भी शिक्षक का वेतन नहीं कटा गया है। वहीं भागलपुर जिले में दो तथा खगड़िया और रोहतास में नौ नौ शिक्षकों का वेतन कटा है। अन्य जिलों में 10 से लेकर 300 शिक्षकों तक का वेतन काटा गया है। बीते दो महीने के भीतर 55 शिक्षकों को विभिन्न कारणों से निलंबित किया गया है। इन सबसे ज्यादा 26 शिक्षक एक ही जिले सीतामढ़ी से हैं। दूसरे नंबर पर बांका जिला है, जहां 6 शिक्षक सस्पेंड हुए हैं। बीते दो महीने में राज्य के 24 जिलों में एक भी शिक्षक निलंबित नहीं हुआ है।
हर एक विद्यालय का सप्ताह में कम से कम दो बार निरीक्षण हो, इसका आदेश विभाग ने जारी किया है। साथ ही जिलों में निरीक्षण की रिपोर्ट भी प्रतिदिन विभाग के जिलों के माध्यम से प्राप्त हो रही है। जिलों को निर्देश है कि निरीक्षण में न सिर्फ अनुपस्थिति पाए गए शिक्षक बल्कि उन पर क्या कार्रवाई हुई है इसकी रिपोर्ट विभाग को देना है, जिससे अब शिक्षक भी समय पर स्कूल पहुंच रहे हैं। इस खबर में अभी के लिए इतना ही। आप आगे की खबरों के लिए देखते रहिए deswanews।
सिर्फ खबर दिखाना deswanews का मकसद नहीं, deswanews की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए। deswanews पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।